अभी भी जिसका खून न खूला, खून नहीं वो पानी है, जो देश के काम न आए, वो बेकार जवानी है सन 1921, मात्र 14 वर्ष की आयू में जिन्होंने गांधी जी के असहयोग आंदोलन में भाग लिया था जिनकी बुद्धी मता का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि जब इस आंदोलन में भाग लेने पर अंग्रेजों ने उन्हें गिरफतार कर लिया तो जज ने उनसे उनके तथा उनके पिता के नाम के बारे में सवाल किया तो जबाब में उन्होंने कहा मेरा नाम आजाद है, मेरे पिता का नाम स्वतंतरता और पता कारावास है इलहबाद के एक पार्क में जब पुलिस ने उन्हें घेर लिया और उन पर गोलिया दागनी शुरू कर दी लेकिन अपने पास गोलिया समाप्त होते देख जिन्होंने अंतिम निर्णे लिया कि वह अंग्रेजों के हाथ कभी भी खुद को जीवित गिरफतार नहीं होने देंगे और अपनी प्रतिग्यां पर कायम रहते हुए अंतिम कार्तूस स्वयंग अपने नाम कर लिया और देश के प्रती नियुच्छावर हो गए इस महान करांतिकारी आजाद युवा और भारतिय वीर सपूत का नाम चंद्रशेखर आजाद है जिन्होंने अपनी बहादरी और साहस की कहानी खुद ही लिखी आज उनकी पुन्यतिती पर आयम सी परिवार उन्हें श्रद्धांजली अर्पित करता है गुड़ आयम सी